नमस्कार बच्चों, कक्षा 10 एक्सरसाइज 9.1 का पहला प्रश्न हम करने जा रहे हैं। बच्चों, प्रश्न को ध्यान से पढ़िए। प्रश्न है, सर्कस का एक कलाकार एक 20 मीटर लंबी डोर पर चढ़ रहा है। देखिए, मान लीजिए ये एक 20 मीटर लंबी डोर है। सर्कस का कलाकार है जो यहाँ से ऊपर की ओर चढ़ने का प्रयास कर रहा है, जो अच्छी तरह से तनी हुई है। तनी हुई है यानी खींचकर बांधी हुई है ये, और भूमि पर सीधे लगे खंभे को शिखर से के शिखर से बंधा हुआ है। यह भूमि है बच्चों, ये जो नीचे होगा हमेशा इसको हम भूमि मानते हैं, और यह एक सीधा खंभा लगा हुआ है। तो यह जो डोर है यह खंभे के ऊपरी सिरे पर बंधी हुई है, तना हुआ है इस प्रकार से। यह खंभा है, यह डोर है और यह भूमि है। यदि भूमि यदि भूमि स्तर के साथ डोर द्वारा बनाया गया कोण 30 डिग्री का हो, भूमि स्तर के साथ डोर का कोण, ये डोर है, यह भूमि है, इन दोनों का जो कोण है वह है 30 डिग्री, तो खंभे की ऊंचाई ज्ञात कीजिए। हमें यह खंभा है ना ए बी, इसकी ऊंचाई हमें ज्ञात करनी है। तो हम मान लेते हैं, मान लो खंभे की ऊंचाई बराबर एच, और खंभा है बड़ा होगा तो इसकी जो ऊंचाई है वह हम एच मीटर मान लेते हैं। अब बच्चों ध्यान से देखिएगा, हम इसमें त्रि, त्रिकोणमितीय अनुपातों का प्रयोग करेंगे। तो कैसे करेंगे बच्चों, हमेशा ध्यान ध्यान रखिएगा। हमें निकालना जो है एच, वह ऊपर रखिए। एच क्या है, ये परपेंडिकुलर है, और जो हमें दिया होगा, जो लंबाई दी होगी, देखिए ये हमें यह वाली लंबाई दी हुई है इस समकोण त्रिभुज में। अब ये समकोण क्यों है, क्योंकि किसी भी भूमि पर जो खंबा लगेगा वह समकोण सीधा लगेगा, टेढ़ा खंबा नहीं आप देखेंगे कहीं पर भी। इसीलिए यह धरती के साथ भूमि स्तर के साथ 90 डिग्री का कोण बनाएगा। तो यह एक समकोण त्रिभुज हो गया। 90 डिग्री के सामने वाली जो भुजा होती है वह हाइपोटेन्यूज होती है। यह हमें दी हुई है 20 मीटर। तो याद रखना, जो हमें निकालना है वह ऊपर रखना, जो हमें दिया हुआ है वह नीचे रखना। दिया हुआ है हाइपोटेन्यूज। अब आप ध्यान रखिए परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज, यह है परपेंडिकुलर, यह है हाइपोटेन्यूज। परपेंडिकुलर बटा हाइपोटेन्यूज होता है साइन, साइन थीटा था ना बच्चा, परपेंडिकुलर बटा हाइपोटेन्यूज। और थीटा कितना है बच्चों, थीटा है कोण, हमें ये न्यून कोण दिया हुआ है 30 डिग्री।
इसका मतलब साइन थर्टी डिग्री बराबर होगा P बटा एच, और P कितना है, परपेंडिकुलर कितना है, ए बी बटा एच, हाइपोटेन्यूज कौन सा है, ए सी। अब हम इसे हल करेंगे। बच्चों, जब हम साइन थर्टी की वैल्यू देखते हैं, हमने पिछले चैप्टर में ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल किया था, उसमें हमने देखा था साइन थर्टी की वैल्यू थी एक बटा दो, यह बराबर होगा ए बी। ए बी हमें नहीं पता तो इसको लिखेंगे ए बी बटा हाइपोटेन्यूज है बीस मीटर, इसको हम लिख देंगे इस प्रकार से यहां पर बीस मीटर। तो इनको हम क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं बच्चों इस प्रकार से। जो नहीं दी हुई है साइड उसको लेफ्ट साइड पे पहले जो ए बी गुना दो, दो गुना ए बी बराबर है बीस मीटर के, तो यहां से ए बी कितना आ जाएगा बीस मीटर। दो ए बी के साथ गुना हो रहा है, उधर जाएगा तो बीस से भाग हो जाएगा। अब हम फिर से इसको काट देते हैं, दो से बीस कट गया दस, इसका मतलब ए बी आ गया दस मीटर। और ए बी क्या है बच्चों, ए बी है खंभे की ऊंचाई, तो हम यहां लिख देंगे खंभे की ऊंचाई बराबर दस मीटर। यही हमारा उत्तर है। तो बच्चों देखा आपने, यही त्रिकोणमितीय अनुपातों का प्रयोग है कि हम त्रिकोणमितीय अनुपात के द्वारा, कि अभी तो हमने सिर्फ एक खंबे की ऊंचाई पता की, हम किसी पेड़ की, बड़ी-बड़ी इमारतों की ऊंचाई या उनकी किसी जगह से दूरी, इस प्रकार के जो, अ, कैलकुलेशंस हैं वो हम त्रिकोणमितीय अनुपात के साथ कर सकते हैं। आशा करता हूं इस वीडियो के माध्यम से आपको यह प्रश्न समझ आया होगा। यदि आप इस प्रश्नावली के अन्य प्रश्नों को समझना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके आप वहां पर बाकी प्रश्नों को देख सकते हैं और उन्हें अच्छे से समझ भी सकते हैं। धन्यवाद बच्चों।